हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है SSMATHSACADEMY में। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे integration by parts का प्रूफ दैट। जी हाँ बच्चों, ये वीडियो आप पूरा देखिएगा तो आपको integration integration by parts के इस प्रूफ दैट को समझने में आसानी होगी और उसके वजह से आपको हर न्यूमेरिकल आसान लगेगा। देखिए बच्चों, integration by parts का रूल क्या होता है ये तो हम सभी जानते हैं। वो होता है integration of u into v d x is equals to u integration of v d x minus integration of derivative of u into integration of v dx dx। But ये रूल आया कैसे है, अगर ये हमें पता चल जाए तो और आसान होगा हमें वर्क करने के लिए। तो देखिए हम जानेंगे इसका प्रूफ दैट। चलिए प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं। देखिए बच्चों, यहां हम लेट कर रहे हैं integration of v dx को एज w। अगर integration ऑफ v w है तो इससे हम एक और कंक्लूजन बना सकते हैं कि w का डेरिवेटिव डेफिनेटली क्या होगा बच्चों, v। यही हम लोगों ने सीखा है डेरिवेटिव और एंटी डेरिवेटिव से। अगर v का integration w है, इट मींस w का डेरिवेटिव क्या रहेगा बच्चों, v। तो अब हम इस रूल को याद रखते हुए प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। हम यहां डेरिवेटिव डिटरमाइन करेंगे बच्चों u into w का। ध्यान दीजिएगा अच्छे से। अब यहां दिख रहा है आपको कि productrule है, u और w ये दोनों फंक्शन है with respect to differentiate x भी हो पाएंगे और फंक्शन है x के। तो यहां हम प्रोडक्ट लगाएंगे तो यहां आएगा बच्चों u derivative of w then plus w derivative of u। अब अगर आप ध्यान दें यहां इस टर्म को हम कुछ नोट कर सकते हैं। देखिए क्या है, v, यही मैंने याद रखने के लिए भी कहा था आपको। तो यहां u इंटू आ जाएगा v plus w into derivative of u। और ध्यान दीजिएगा ये वैल्यू जो आई है ये किसकी वैल्यू है, तो ये है बच्चों d by d x of u into w की। तो ध्यान दीजिएगा अगर derivative of u into w ये हो सकता है तो इस टर्म का integration क्या होगा बच्चों, u into w। तो हम एंटी डेरिवेटिव कंसेप्ट को यूज करते हुए यहां लिख रहे हैं integration of uv plus w into du by dx dx is equals to क्या बचेगा बच्चों, u into w। और w क्या था ये भी देख लीजिए, w है हमारा integration of v dx, जिसे हम फिर से एक बार यूज करेंगे बच्चों। ध्यान देते रहिएगा अच्छे से ताकि आप लोगों को ये प्रूफ समझे। तो अब ये integration यहां बांट दीजिए, हमारे पास integration की प्रॉपर्टी है, तो uv dx अलग integration में आएगा, then integration of du by dx को आगे ले लेते हैं, इंटू लिख देते हैं w, साथ में आ जाएगा dx is equals to यहां बचा है बच्चों u w, और w की वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट की जाएगी तो देखिए क्या आएगा, integration of u into v dx plus integration of derivative of u into W की जगह उसकी value integration of v dx substitute करेंगे और ये आखिरी वाला dx यहाँ एज इट इज रहेगा और राइट साइड में u इंटू w की जगह आ जाएगा integration of v dx। अब सिंपल तरीके से आप क्या करेंगे बच्चों, इस पूरी टर्म को, आपको ये टर्म दिखाई दे रही है कि इसे राइट साइड ट्रांसफर कर दीजिए, तो हमें जो कंक्लूजन मिलेगा हम लिखेंगे therefore integration of u v dx is equals to u integration of v dx minus integration of du by dx into integration of v dx dx। और ध्यान रखिएगा हमने इस पॉजिटिव टर्म को राइट साइड ट्रांसफर किया था, इसलिए वो बन गई है निगेटिव। और देखिए बच्चों यही है हमारा integration by parts का रूल जिसे हम यूज करते हैं, तो हम यहां लिखेंगे हेंस प्रूव। अब चलिए समझते हैं integration by parts के इस रूल को। प्रूफ तो हमने जान लिया। देखिए बच्चों यहां दो फंक्शन है, u और v, ये दोनों डिफरेंशिएबल होते हैं, ये बहुत जरूरी है। अगर ये दोनों डिफरेंशिएबल है देन उनका integration भी पॉसिबल होगा, ये डेफिनेट कंडीशन है हमारे ऊपर इस रूल को यूज करने की। अब ध्यान दीजिएगा u इंटू we में हम लोगों ने यहाँ v को सेकेंड फंक्शन माना है और उससे हमने किया है यहाँ इंटीग्रेट, और आप देखेंगे कि v का ही integration यहां पर भी निकल रहा है। इट मीन्स आप जब integration by parts में दो फंक्शंस देखेंगे तो आपको उन दोनों में से किसी एक को integration देना है, बट आप integration उसी टर्म को देंगे जिस टर्म का integration हमारे पास अवेलेबल है। तो कौन से फंक्शन का हमारे पास integration अवेलेबल है और कौन से फंक्शन का नहीं, ये हम जानेंगे एक स्पेलिंग से, वो है बच्चों लिएट, L I A T E। इसे आइलेट के नाम से भी पहचाना जाता है, बट हम लिएट ही देख रहे हैं बच्चों, इसे लिएट रूल भी कहा जाता है। एल स्टैंड करता है लॉगरिदमिक फंक्शन के लिए, ध्यान देते रहिएगा अच्छे से। आई स्टैंड करता है बच्चों इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए, देन ए अल्जेब्रिक फंक्शन के लिए, टी स्टैंड करता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए, और ई स्टैंड करता है बच्चों एक्सपोनेंशियल फंक्शन के लिए। अब ध्यान दीजिएगा इनमें से किसका integration डायरेक्टली पॉसिबल है और किसका नहीं है। देखिए बच्चों हम किसी भी तरह लॉगरिदमिक फंक्शन को इंटीग्रेट नहीं कर सकते, सिमिलर वे में हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को भी इंटीग्रेट नहीं कर सकते। इसे जानने का बड़ा ही आसान तरीका है बच्चों, आप आपकी लिस्ट देखिए integration की, वहां पर कहीं पर भी इंटीग्रेशन ऑफ लॉग एक्स नहीं पढ़ा है हमने, या integration of sine inverse x cos inverse x नहीं पढ़ा है। हाँ, हमने एज अ आंसर इन दो फंक्शंस को आते देखा है, but as a question side कभी नहीं। अब देखिए कुछ अल्जेब्रिक फंक्शन हमारे पास ऐसे हैं जिनका integration पॉसिबल है और कुछ का है जो पॉसिबल नहीं है। तो यहां आप हाँ और ना दोनों लिख सकते हो। और ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री हम जानते हैं कितने होते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बच्चों 6, sine cos tan cot sec cosec, और छह का integration 100% पॉसिबल है। और एक्सपोनेंशियल फंक्शन हमारे पास दो है बच्चों, e to the power x and a to the power x, और उनका भी integration पॉसिबल है। तो देखिए प्रॉपर वे में हमारे पास जो ये एक स्पेल दिया हुआ है या एक रूल के नाम पर, लिएट रूल के नाम पर जो कंसेप्ट दिया हुआ है, वो किस तरह से हमारे पास रखा गया है। देखिए एल और आई शुरुआत में रखे गए हैं ताकि वो हमेशा फर्स्ट फंक्शन रिप्रेजेंट हो सके, और ध्यान रखिएगा कि ये दोनों कभी साथ में भी नहीं आएंगे। एल अगर आने वाला है तो ए, टी और ई इन तीनों में से किसी एक के साथ आएगा, और आई भी अगर आता है तो इन तीनों में से किसी एक के साथ आएगा। लेकिन बहुत बड़ी कंडीशन होगी, मैक्सिमम टाइम एल और आई ए के साथ ही दिखाई देते हैं बच्चों। अब आगे अल्जेब्रिक फंक्शन टी या ई के साथ आएगा। जब भी टी ई साथ में आएंगे तो हम लोगों को उनमें से भी चुनना पड़ेगा कौन सा सेकंड फंक्शन है। तो इसका चुनाव आप बड़े ही सिंपल तरीके से कर सकते हो। ध्यान रखिएगा, आप ये जान चुके हो कि किसका इंटीग्रेशन पॉसिबल है और किसका इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है। तो अब आप किसी भी न्यूमेरिकल में जहां आपको ऑर्डर डिसाइड करना है बाय पार्ट्स का ये रूल यूज करने से पहले, उस जगह आप बड़े आसानी से वो डिसाइड कर पाएंगे। बट आप एक सिंपल सा कंसेप्ट वहां पर ध्यान रखिएगा, दो फंक्शन में से जो दिए गए दो फंक्शन रहेंगे उनमें से आप चेक कर लीजिएगा किसका फंक्शन, किसका इंटीग्रेशन पॉसिबल है, और जिस फंक्शन का इंटीग्रेशन पॉसिबल होगा आप उसे ट्रीट करेंगे बच्चों सेकंड फंक्शन यानी v वाला फंक्शन। और अगर दोनों फंक्शन ऐसे आ जाते हैं जिनका इंटीग्रेशन पॉसिबल है तो उनमें से किसका इंटीग्रेशन सिंपल है आप ये जान जाइए, फिर आप उसे सेकंड लेकर काम बना सकते हो। तो यही है, अ, लिएट रूल की खूबसूरती और इस फॉर्मूला का कंसेप्ट जो हमने जाना। पर इसे एक और वे में आप लर्न कर सकते हो बच्चों, और वो काफी सिंपल भी है। देखिए integration of first into second ले लीजिए u into we के एवज में, क्योंकि किसी भी न्यूमेरिकल में u और v तो आने नहीं वाला, तो जो भी फंक्शन आएंगे उसमें से आप एक को फर्स्ट लोगे और एक को क्या ले लोगे सेकंड। तो आपको सिंपल वे में रूल लिखना है, first integration of second dx minus integration of derivative of first integration of second dx और dx। ध्यान रखिएगा हमेशा कि सेकेंड फंक्शन ही इंटीग्रेट होता है, फर्स्ट फंक्शन यहां एज इट इज है और यहां फर्स्ट फंक्शन हो रहा है डिफरेंशिएट। इसीलिए हम इस बात पे जोर दे रहे हैं कि सेकेंड फंक्शन आप ऐसा चुनेंगे जो भी हमें दो फंक्शन दिए हैं उनमें से जिसका इंटीग्रेशन पॉसिबल होगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं एक दो न्यूमेरिकल उसी टॉपिक पे। देखिए बच्चों, ये हमारा फर्स्ट न्यूमेरिकल है, तो हम चाहते हैं कि आप लोग पहले रूल के साथ अच्छे से इंट्रोडक्शन कर ले। तो हम ले रहे हैं x into e to the power x। देखिए बच्चों, x ये हमारा अल्जेब्रिक फंक्शन है और e to the power x ये एक्सपोनेंशियल। तो अगर आप देखें इन दोनों में से किसका इंटीग्रेशन ज्यादा सिंपल है, तो देखिए बच्चों e to the power x का इंटीग्रेशन होता है e to the power x, तो ये हम फर्स्ट ट्रीट करेंगे और इसे हम ट्रीट करेंगे सेकंड। अब रूल अप्लाई कर ले, first integration of second minus integration of derivative of first integration of second dx, और यहां पर भी आ जाएगा dx। अब अगर आप आगे बढ़े तो x as it is e to the power x का इंटीग्रेशन आ जाएगा e to the power x, then integration of, या देखिए डेरिवेटिव ऑफ x है जो कि 1 होता है, then e to the power x का integration e to the power x ही होगा, साथ में आ जाएगा dx। ध्यान दीजिएगा बच्चों अच्छे से, X into e to the power x as it is. अब one into e to the power x कितना होता है, तो वो होता है e to the power x ही, और उसका integration बहुत ही सिंपल है। तो हम यहाँ लिख रहे हैं x into e to the power x minus e to the power x, और देखिए साइन ऑफ integration इस एक्सप्रेशन में से हट चुकी है, इसलिए हम यहाँ लिखेंगे प्लस सी। तो ये है बच्चों इस न्यूमेरिकल का फाइनल आंसर जो हम लोगों ने डिस्कस किया। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं सेकेंड न्यूमेरिकल। यहां हम let capital I is equals to integration के अंदर ले रहे हैं एक्स इंटू साइन एक्स। अब देखिए बच्चों, एक्स अगेन अल्जेब्रिक फंक्शन है और साइन एक्स है ट्रिग्नोमेट्री, तो हम इसे फर्स्ट ट्रीट करेंगे और इसे ट्रीट करेंगे सेकंड। और अब यहां लगाएंगे integration by parts का रूल, ध्यान दीजिएगा अच्छे से। वो आएगा first integration of second minus integration of derivative of first integration of second dx. देखिए बच्चों, साइन एक्स का integration होता है minus cos x minus integration of derivative of x आ जाएगा वन, और साइन एक्स का integration क्या आएगा बच्चों, फिर से माइनस कॉस एक्स और साथ में आ जाएगा डी एक्स। अब ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस, और यहां माइनस एक्स कॉस एक्स लिखना पड़ेगा हमें, one into cos x cos x बचेगा, और कॉस एक्स का integration क्या होता है बच्चों, साइन एक्स, और साइन ऑफ integration यहां से वैनिश हो चुकी है, इसलिए हम क्या जोड़ेंगे, प्लस सी। तो इस तरह आप integration by parts के रूल का यूज कर सकते हो। वैसे तो और डिफरेंट न्यूमेरिकल्स हमारे पास अवेलेबल है, पर उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम वही वीडियो लाएंगे बच्चों, और उसी न्यूमेरिकल डिपेंडेंट हम काम भी करेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। Thank you students.